हेलो दोस्तो, हिंदी एंड वोई टिप्स में आप सभी का स्वागत है दोस्तो, आज मैं आपको वट्सप की 5 ऐसी न्यू सीकरेट सेटिंग्स के बारे में बताऊंगा जो आप में से 99% लोगों को नहीं पता होगी जी हाँ दोस्तो, अगर आप एक वट्सप यूजर है तो आज की इस वीडियो में आपको कुछ न्यू ऐसी सेटिंग्स पता चलने वाली है जिनें देखकर आप एकदम से चौक जाएंगे दोस्तो, पांच सेटिंग में से दो वट्सप की न्यू अपडेट सेटिंग है जो बहुत ही जादा यूसफुल सेटिंग है तो अगर आप जानना चाहते हैं इन सेटिंग को तो इस वीडियो को एंड तक देखिए और अगर आपको ये वाल पेपर पसंद आ रहा है तो इसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं ये एक 4D वाल पेपर है तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों फर्स सेंटिंग की मदद से आप वटसब पर किसी भी मेसेज या न्यूस के बारे में पता कर सकते हैं कि वो रील है या फैक है जैसे कि आपको पता ही होगा आज कल वटसब पर काफी सारी फैक न्यूस फैल रही है कुरोना वायरेस के तालुक से तो WhatsApp ने एक new update लाया है आप देख सकते हैं यहाँ पर एक message है और उसके सामने एक search button लगा हुआ है आप देख सकते हैं यह जो message है यह double forward है यानि कि यह double forward हुआ है ठीक है तो इसके सामने एक button लगा हुआ है और यहाँ पर आप देख सकते हैं single forward message है तो यहाँ पर कोई button नहीं लगा हुआ है तो यह message जो double forward है अब यह real है या fact है यह जो news है या कोई message है तो इससे पता करने के लिए आपको search button पर click करना है और यहाँ पर आपको search web पर click करना है तो आपके phone का जो default browser होगा तो वो open हो जाएगा और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यह message है यह news real है या fact है यहाँ पर आपको सारी details पता चल जाएगी जैसे कि आप देख सकते हैं काफी सारे result यहाँ पर आ चुके हैं तो इस तरह से दोस्तो अगर आपको कोई double forward message मिलता है और उसके आगे search button है तो आप उसके बारे में पता कर सकते हैं दोस्तो यह whatsapp का new update है हो सकता है यह update अभी आपको मिला ना हो तो आप whatsapp को update कर लीजिए हो सकता है आपको यह update फोरण मिल जाएगा या फिर आपको कुछ दिन wait करना पड़ेगा आगे बढ़ने से पहले दोस्तो वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पर किलिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए साथ मैं bell icon को दबा कर all पर set कर दीजिए ताके जब भी मैं इसी तरह की वीडियो अपलोड करू तो इसकी notification सबसे पहले आपको मिल जाए इसके बाद दोस्तो आपको नीचे आना है और comment में मुझे अपना नाम लिखकर बताना है आपका नाम क्या है अब दोस्तो बात करते हैं दूसरे update की हो सकता है WhatsApp का ये दूसरा update आपको पसंद ना है WhatsApp पर काफी जादा fact news फैल रही है इसे रोकने के लिए WhatsApp ने फिर से एक new update लेकर आया है जैसे कि आपको पता ही होगा पहले हम किसी भी message को एक साथ सिर्फ 5 बंदों को ही share कर पाते थे लेकिन अब दोस्तो क्या होगा आप किसी भी एक ही बंदे को कोई भी message को share कर पाओगे जी हाँ दोस्तो ये update मेरे WhatsApp में आ चुका है आप भी check कर लीजिए आपके WhatsApp में भी आ गया होगा या फिर आने वाले दिनों में आ जाएगा जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने एक message को select किया और यहाँ पर दोस्तो आप देख सकते हैं मैंने एक बंदे को select किया और फिर से यहाँ पर मैं एक बंदे को select करता हूँ तो आप देख सकते हैं यह बोल रहा है कि आप इस message को सिर्फ एक ही बंदे को forward कर सकते हैं क्योंकि WhatsApp पर बहुत ही जादा forward हो रहे हैं fact news इसलिए WhatsApp ने फिर से एक new update लेकर आया है आप देख सकते हैं यहाँ पर यानि कि एक message को आप एक ही बंदे को forward कर पाएंगे अगर आप जादा लोगों को message करना चाते हैं तो आपको एक-एक करके करना होगा एक-एक करके आप सभी लोगों को कर सकते हैं copy-paste करके भी आप एक-एक चैट को open करके message कर सकते हैं लेकिन अगर आपको select करके forward करना है तो सिर्फ आप किसी एक बंदे को कर सकते हैं यहाँ पर मैं आपको मेरा दूसरा WhatsApp open करके दिखा देता हूँ यहाँ पर दोस्तो मुझे अब यह update अभी नहीं मिला है यहाँ पर मैं forward करता हूँ तो आप देखेंगे 1,2,3,4,5 लोगों को यहाँ पर message select हो गया और share भी होगा जैसे कि आप देख सकते हैं लेकिन मेरे इस WhatsApp में दोस्तो यह update आ चुका है तो यह update दोस्तो हो सकता है आपको पसंद ना है आपको पसंद आया या नहीं मुझे comment करके जरूर बताना अब दोस्तो बात करते हैं तीसरी setting की तो मान लिजी आप YouTube पर वीडियो देख रहे हैं अपने friend के साथ में, अपने family member के साथ में और उसी दर्मियान आपको WhatsApp पर कोई message करता है तो दोस्तो वो message डिस्पेले पर show हो जाता है नाम, profile और बंदे ने message में क्या लिखा है वो भी दिखाई देता है ऐसे में अगर आपका कोई खास friend आपको WhatsApp पर message कर दे तो वो message को सभी लोग पढ़ लेंगे जो आपके आसपास बैटे हुए है और दोस्तो वो message notification में भी show होता है message में क्या लिखा हुआ है, profile name वगरा सब दिखाई देती है तो अगर आप चाते हैं ये message hide हो जाए कोई बंदा आपको message करे तो उसका नाम और message में क्या लिखा हुआ है वो show ना हो, तो आपको जाना है WhatsApp में 3 line पर click करना है, settings में जाना है यहाँ आपको account में जाना है, यहाँ आपको privacy में जाना है यहाँ नीचे आपको एक setting मिलेगी, fingerprint lock आपको इसे open करना है, यहाँ से इसे on कर लेना है, fingerprint लगा कर ठीक है, इसके बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे यह setting on होगी आपको इस setting को off कर देना है इसे off करने के बाद दोस्तों क्या होगा, कोई बंदा अगर आपको message करेगा वो message में क्या लिखा हुआ है, उसकी profile दिखाई नहीं देगी आपको notification आते रहेंगे, लेकिन message में क्या लिखा हुआ है, दोस्तों वो दिखाई नहीं देगा जैसे कि आप देख सकते हैं, मैं notification panel को open करता हूँ तो यहाँ पर आप देखेंगे, notification panel में भी यहाँ पर message में क्या लिखा हुआ है, दिखाई नहीं दे रहा है दोस्तों अब बात करते हैं, चोतिस setting की तो अगर आप एक WhatsApp user है, दिन भर WhatsApp को use करते हैं ऐसे में दोस्तों क्या आपको पता है, कि आप WhatsApp पर सबसे ज़ादा किसके साथ chatting करते हैं, क्या वो कोई आपका friend है, या फिर आपका कोई family member है, या फिर किसी group में आप बहुत ही ज़ादा chatting करते हैं, अगर आप यह जानना चाहते हैं, तो आपको उपर three dot पर click करना है, settings में जाना है, यहाँ पर आपको data and storage में जाना है, और यहाँ पर आपको एक setting मिलेगी, storage uses, आपको इस पर click करना है, तो यहाँ पर आपको एक पूरी list देखने के लिए मिल जाएगी, जैसे कि आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको पूरा data देखने के लिए मिल जाएगा, कि आपने सबसे जादा किसके साथ chatting की है, जैसे कि आप देख सकते हैं, आप इसे open करके भी देख सकते हैं, कितने messages किये गए हैं, videos, stickers, photos वगएरा कितने share किये गए हैं, सारी चीज़ें यहाँ पर आप देख सकते हैं, दोस्तों, पाचवी सेटिंग की मदद से आप WhatsApp को बहुत ही जादा खूपसूरत बना सकते हैं, जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैंने open किया अपना WhatsApp और यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैंने background में काफी cool wallpaper लगा रखे हैं, तो इस तरह से दोस्तों, आप आप भी अपने WhatsApp के background में काफी cool WhatsApp background wallpaper लगा सकते हैं, जिसे देखने के बाद आपका friend आपसे एक बार जरूर पुछेगा भाई तुने यह इतने अच्छे-च्छे WhatsApp background wallpaper कहां से download की है, तो अगर आप इस तरह के wallpaper लगाना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको एक application को download करना होगा, इसका link आपको वीडियो के description में मिल जाएगा, application को open करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से interface आ जाएगा, उपर यहाँ पर आपको categories देखने के लिए मिल जाएगी, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, what's up wallpaper आपको इस पर click करना है, इस पर click करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको काफी cool what's up background wallpaper देखने के लिए मिल जाएगे, जो भी background आपको पसंद दे आप उस पर click कीजिए, अब दोस्तों यहाँ पर आप apply पर click कर के इस wallpaper को अपने mobile की home screen पर भी set कर सकते हैं, लेकिन अगर आप इसे what's up के background में लगाना चाहते हैं, तो आपको पहले से download करना होगा, download button पर click करके, कोई add show होगी तो आपको add को disable कर देना है, यह download हो चुका है, तिक इसके बाद what's up को open करना है, three dot पर click करना है, यहाँ पर आप यहाँ पर आपको wallpaper पर click करके, यहाँ पर आपको gallery को select कर लेना है, और जो भी wallpaper आप में download किया है, उसे यहाँ पर आप select करके, नीचे set पर click कर दीजे, अगर आप आप back आकर देखेंगे, तो दोस्तों यहाँ पर आपको काफी cool wallpaper दो देखने के लिए मिल जाएंगे, what's up के background म जैसे कि आप देख सकते हैं, तो इस तरह से दोस्तों आप WhatsApp को काफी खुफसूरत भी बना सकते हैं, तो दोस्तों अगर आपको यह वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है, तो इस वीडियो को like कर दीजे, share कर दीजे, और मुझे comment करके बताईए, कि आपको कौन सी setting सब से जाधा पसंद आई, तो मिलते हैं अगली वीडियो में, टैंक यू